Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by Vijay Raj Pushp. Today we are going to discuss HCF and LCM. आज हम लोग लघुत्तम और महत्तम निकालना सीखेंगे। तो सबसे पहले देखिए, HCF का फुल फॉर्म होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, जिसे महत्तम समापवर्तक कहते हैं, और LCM का फुल फॉर्म होता है लीस्ट या लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, लघुत्तम समापवर्त। तो दोनों में अंतर समझिए। यहाँ पे अपवर्तक लिखा गया है, अपवर्तक, और यहाँ पे लिखा गया है अपवर्त। दोनों में क्या अंतर होते हैं? तो ये जो होता है अपवर्तक यानी फैक्टर जिसको बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर चार होगा तो चार का फैक्टर निकालेगा तो कितना हो जाएगा, दो गुने दो, या इसे हम पावर लिख सकते हैं दो के पावर दो। इस तरीके से पंद्रह का अगर फैक्टर निकालना हो तो तीन पचे पंद्रह, यानी पंद्रह का जो फैक्टर होगा अपवर्तक होगा वह तीन गुने पाँच होगा। लेकिन जो अपवर्त जो होते हैं वह क्या होते हैं, मल्टीपल होते हैं। मल्टीपल कहने का अर्थ है कि मान लीजिए कि अगर दो है तो दो का मल्टीपल लिखेगा तो दो चार छः आठ इस तरीके से आप लिखेंगे। तो ये होता है आपका मल्टीपल। तो सबसे पहले हम यहाँ आपको बताते हैं कि कैसे लघुत्तम और महत्तम को निकाली जाती है। तो सबसे पहले इस दोनों में देखिए, लघुत्तम जो होता है वह लिस्ट वैल्यू होते हैं और जो महत्तम होते हैं वो बड़ा वैल्यू होता है। हम बचपन में हम लोग कैसे निकालते थे, अगर लघुत्तम निकालना होता था आठ चार बारह का, तो हम सिंपल निकालते थे दो चक आठ, दो दूनी चार, दो छक बारह, दो दूनी चार एक, दो तिहाई छः, यानी यह हो जाता था दो गुने दो गुने दो गुने तीन, यानी इस तरीके से आप LCM निकालते, दो दूनी चार दूनी आठ तिरी चौबीस हो जाता था। लेकिन अगर इसी संख्या का आठ चार बारह का मौसम निकालना होता था HCF, तो हम लोग बचपन में इसको कैसे निकालते थे, तो इसको निकालते थे पहले कोई संख्या ले लेते हैं, दो छोटा वाला ले लेते हैं, जैसे आठ और बारह, तो आठ और चार से फिर लगाइएगा तो चार दूनी आठ, यानी यहाँ पे आपका चार है तो जो बचता है उसी को फिर बचे वाले में लगाते हैं, तो चौदह है आपका, तो चार तिहाई बारह, हम तब तक लगाते हैं जब तक कि हमारा पूरी तरह से विभाजित न हो जाए। तो ये हो जाएगा आपका दो दूनी चार, यानी यहाँ पे HCF हो गया दो। लेकिन अब हम लोग नया टेक्निक सीखेंगे और जिसके तहत मिनटों में चुटकी बजाते आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो आइए उस प्रकार के सॉल्यूशन को देखना शुरू करें, लेकिन उससे पहले यहाँ पे कुछ और बातें हम करेंगे। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर और लोएस्ट कॉमन फैक्टर की बात करते हैं। मान लीजिए कि हमारे पास संख्या दिया गया है पंद्रह, अठारह, बीस, और इसका अगर आपसे पूछा जाए HCF निकालने के लिए तो आप कैसे निकालेंगे। तो देखिए इसके निकालने का तरीका है कि सबसे पहले इसका फैक्टर निकाल लीजिए। तो तीन पचे पंद्रह, यानी पंद्रह का हो जाएगा तीन गुने पाँच, और इसका अब अठारह का फैक्टर निकालेगा तो दो से लगेगा दो नमा अठारह और तीन से तीन तीन नौ, यानी दो गुने तीन गुने तीन, यानी दो गुने तीन के पावर दो, दो तीन है और एक और है आपका बीस, बीस का भी निकालेंगे तो दो दा है बीस, दो से दो पचे बीस, यानी दो गुने दो गुने पाँच, यानी दो कितना है, दो बार है। अब यहाँ पे समझिए HCF निकालने का यहाँ पे लिखा ही गया है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो हम लोग क्या करते हैं, इसमें कॉमन लेंगे। हाईएस्ट का मतलब है कि इसमें देखेंगे कि हमारा तीनों में जो मिल रहा होगा, तो तीनों में देखिए कौन सा कॉमन है, तीन इसमें भी है, तीन इसमें भी है, लेकिन क्या इसमें तीन है, नहीं है। पाँच देखा जाए अगर इसमें पाँच है, इसमें तो पाँच नहीं है, इसमें भी पाँच नहीं है। अगर तीनों में संख्या न मिले तो उसका HCF हम एक लिख देते हैं। लेकिन अगर आपको आठ और चार का निकालना रहता HCF, तब गौर कीजिए तो हम क्या करते हैं, आठ का इसी तरीके से निकालते, दो पहले फैक्टर निकाल लेते, दो दूनी चार, यानी आठ बराबर होता है दो के पावर तीन, और चार का निकालते तो दो से दो दूनी चार, दो के पावर दो। और HCF जो होता है हाईएस्ट कॉमन, यानी दोनों में कॉमन चेक करेंगे, दोनों में क्या मिल रहा है, दो मिल रहा है, और इसमें छोटा वाला वैल्यू लेंगे तो कौन हो जाएगा, दो के पावर दो, यानी दो गुने दो, यानी कितना हो जाएगा चार। तो इस तरीके से आप कॉमन के द्वारा HCF निकालेंगे। लेकिन इसी क्वेश्चन को हम lcm के रूप में देखते हैं। जब हमारा lcm निकालना हो तो जैसे आठ और चार का आपसे अगर lcm पूछा जा रहा हो तो कैसे निकालेगा, तो सबसे पहले हम फैक्टर निकालते हैं, दो चक आठ, दो से दो दूनी चार, आठ बराबर दो के पावर तीन, तीन गो दो है, चार का निकालेगा तो दो दूनी चार, यानी चार बराबर दो के पावर दो। और lcm में क्या करते हैं कि सबसे बड़ा वाला पावर दोनों में जो मिलेगा उसके बड़ा वाला पावर ले लीजिएगा, और जो बचता अगर तो उसे भी लेते हैं। तो दो, दो के पावर तीन बड़ा है, दो के पावर दो छोट है, तो ये हो जाएगा आठ। लेकिन आइए हम लोग इसे अब डिटेल में पढ़ते हैं। अब आप जानते हैं कि समय के अनुसार कंपटीशन दिन पर दिन बढ़ती जा रही है, इसके लिए अब हम लोग ऐसे मेथड का प्रयोग करेंगे जो कि बिना आपका कागज़ कलम उठाए आप आसानी से बना सकते हैं। तो आइए सबसे पहले हम लोग LCM शॉर्ट तरीका से निकालना सीखते हैं। आप जानते हैं कि अभी जो है प्रतियोगिता का समय है, इसलिए सभी बच्चे काफ़ी सीरियस, उनको समय उतना नहीं होता है कि सारे क्वेश्चन को वो आसानी से लंबा समय देकर हल करे। तो आइए सबसे पहले lcm निकालने के लिए हम लोग स्टार्ट करते हैं लघुत्तम समापवर्त्य कैसे निकालें। तो सबसे पहले अगर छोटी संख्या बड़ी संख्या को डिवाइड करें, पहला रूल हम शुरू करते हैं। अगर आपको पहला रूल कहता है कि अगर छोटी संख्या बड़ी संख्या को बड़ी संख्या को डिवाइड कर दे, यानी पूरी पूरी तरह से उसे विभाजित कर दे, भाग लग जाए, डिवाइड करे, तब हम लोग कैसे निकालेंगे। जैसे हमारे पास एक क्वेश्चन है, हमको दिया गया है, जैसे अगर मान लीजिए कि क्वेश्चन है आठ दिया गया है और सोलह दिया गया है। पहला क्वेश्चन है आठ और सोलह का आप lcm निकाल के दिखाएं। दूसरा क्वेश्चन हमारे पास है, आप देख सकते हैं, वह है हमारे पास जैसे रहता तीन, नौ और अठारह रहता तो इसका lcm निकाल के दिखाए। और तीसरा क्वेश्चन है हमारे पास, वह है छः है, अठारह है और छत्तीस है, तो इन सब का lcm, यानी जब छोटी संख्या बड़ी संख्या को डिवाइड करे, यहाँ पे गौर कीजिए तो आठ जो है सोलह को डिवाइड कर रहा है कि नहीं, अटका आठ आठ दूनी सोलह, तो जिससे वह डिवाइड हो जाए उस संख्या को क्या कर दीजिए, काट दीजिए। तो आठ और सोलह का lcm था, आठ से सोलह तो कट रहा है, छोटी संख्या से बड़ी संख्या कट रहा है, तो आठ को काट दिए तो बच गया क्या, सोलह, तो इसका आंसर क्या हो गया, सोलह। देख रहे हैं कितना लाजवाब है, देखते देखते आप बना लेंगे आसानी से। अब इसमें देखिए तीन से नौ क्या भाग लग रहा है कि नहीं, तीन तीन नौ, तो तीन को काटिए, नौ से अठारह भाग लग रहा है कि नहीं, लग रहा है, नौ दूनी अठारह, यानी इसका lcm जो है से कितना हो जाएगा, अठारह। यानी जिससे दूसरी संख्या कट जाए, भाग लग जाए, उसको हटा देना है। जैसे छः से अठारह लग रहा है ना, तो छः को हटा दीजिए, अठारह से छत्तीस में लग रहा है ना, तो हटा दीजिए, तो हमारा क्या बच गया, छत्तीस, यानी हमारा lcm कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा। अब ये तो आसान है, है ना लाजवाब। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबाएंगे, शेयर करिएगा, लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, और पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे आप शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। तो नोट नंबर दो देखिए, नोट नंबर दो जो है हमारा, यह कहता है, यानी टाइप इसका दो जो है वह क्या कहता है, इसमें कहता है कि वह बड़ी से बड़ी, इसमें कहता है कि अगर डिवाइड न करे, अभी तो पढ़ रहे कि डिवाइड करे, और अगर डिवाइड न करे मतलब अगर भाग ही न लगे तब कैसे बनाइएगा। तो इसके बनाने के लिए हम आपके पास क्वेश्चन डालते हैं, जैसे आपको दे दे कि दस पंद्रह का lcm बताए। पहला क्वेश्चन है दस और पंद्रह का lcm ज्ञात करें। दूसरा क्वेश्चन हमारे सामने है, जैसे दे दिया है आपका पंद्रह और अठारह, पंद्रह और अठारह का lcm ज्ञात करें। और तीसरा क्वेश्चन हमारे पास है जो आप देख सकते हैं वह है दस पंद्रह अठारह, एक है आपका दस पंद्रह अठारह, दस पंद्रह और अठारह का lcm निकालना है। और एक और क्वेश्चन हम लोग देखते हैं वह है हमारा, तो वो है चार पाँच आठ दस, चार पाँच आठ दस का lcm अगर निकालना हो तो कैसे निकालेंगे। तो गौर कीजिए, अब हम क्या करेंगे ना कि कोई ऐसी संख्या लेंगे जो छोटी से छोटी, जो दोनों को विभाजित कर दे। तो कौन सी संख्या जो दस पंद्रह दोनों करेंगे, तो पाँच है, पाँच से पाँच दूनी दस, पाँच से पाँच तीन पंद्रह। कोई एक को काट दीजिए, मान लीजिए हम पंद्रह काट दिए, पाँच से पाँच तीन पंद्रह, और जो बच गया दोनों को गुना कर दीजिए तो कितना हो गया तीस, यानी लघुत्तम हो गया आपका तीस। पंद्रह अठारह कौन ऐसी छोटी संख्या है जो दोनों को काटे, तो तीन है हमारा, कोई एक को काटिए, तीन से तीन पचे पंद्रह, जो बच गया उस दोनों को गुना कर दीजिए, यानी lcm कितना हो जाएगा नब्बे। इस तरीके से इस तीनों को देखिए तो कोई ऐसी संख्या है जो आपके तीनों को काट रही हो? तो नहीं, ऐसा कोई भी संख्या आपके नज़र में नहीं होगा। तो हम ऐसा करते हैं कि कोई दूसरा संख्या लेते हैं जो दो को काटे, तो दस और पंद्रह है, इसको काट दे, पाँच से पाँच दूनी दस, यही ना होगा। अब इस दोनों को गुना कर दीजिए तो कितना हो गया, तीस हो गया, और हमारे पास आ गया कितना, तीस और अठारह आ गया। अब इसका तो निकाल सकते हैं, तीस अठारह को कौन काटेगा, तो छः, तो छः पचे तीस, यानी कितना हो जाएगा इसका भी अठारह, नब्बे हो जाएगा। नहीं समझ में आया? दस पंद्रह अठारह है, तो सबसे पहले देखिए कि कोई ऐसी संख्या जो तीनों को काटे नहीं, तो दो को काटने वाला देखिए, दस पंद्रह को तो है काटने वाला, पाँच से पाँच दूनी दस और पाँच तीन पंद्रह, अब जो बचा उसको गुना कीजिए तो पंद्रह दूनी तीस, और इधर कितना है आपके पास अठारह है, यही है ना। अब कोई ऐसी संख्या देखिए जो दोनों को काटे, दोनों में भाग लग जाए छः से, तो छः पचे तीस, जो बच गया उसको गुना कर दीजिए तो पाँच गुने अठारह बराबर कितना हो जाएगा नब्बे। तो इस तरीके से, और एक और क्वेश्चन है, अब देखिए इसमें कोई ऐसी संख्या है जो दूसरे को काट रही हो, हाँ चार से चार दूनी आठ, तो चार को हटा दीजिए, पाँच से पाँच दूनी दस, तो इसको भी क्या कीजिए, चार से चार दूनी आठ हो जाएगा, वो कट जाएगा, और पाँच आठ दस दिया गया है लेकिन कटने वाला दे रखा है नहीं, चार आपका आठ और दस रहे, चार पाँच आठ दस, तब क्या करेंगे, तो चार तो हट जाएगा और पाँच से दस भी कट रहा है तो ये भी हट जाएगा, चार से आठ कटा, हमने कहा था कि दो संख्याओं को भाग देने पर अगर वह कट जाती है तो उसको हम हटा देंगे, तो चार से आठ कट रहा है तो चार हट गया, पाँच से दस कट रहा है तो इसे हटा दी। अब क्या था, जो संख्या बचा उसमें देखिए कि कोई ऐसी संख्या है जो दोनों को में भाग लग जाए, तो हाँ आठ और दस में दो से दो से दो चक आठ, अब जो बच गया उसको गुना कर दीजिए तो कितना हो जाएगा चालीस। तो इस तरीके से हम आसानी से लघुत्तम निकाल सकते हैं। तो आप इसे ध्यान रखेंगे, लाइट चली गई है तो ध्यान रखिए, ऐसे ही बनाते रहिए, प्रैक्टिस करिए। तो अभी आप देख रहे थे कि जो हमारा lcm होता है वह छोटी से छोटी संख्या होती है, लिस्ट वैल्यू होती है जो दूसरे को विभाजित कर देती है। लेकिन अब हम लोग hcf की बात करें तो hcf क्या होगा, यह जो होता है वह बड़ी से बड़ी, वह जो होता है वह बड़ी से बड़ी, यानी वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई, वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई प्रत्येक संख्याओं को डिवाइड करे, प्रत्येक संख्याओं को डिवाइड करे, वही HCF कहलाता है। संख्याओं को डिवाइड करे, यानी सभी संख्या को अगर विभाजित करेगी तभी वह पूरी तरह से वह विभाजित करेगा, तभी वह HCF कहलाएगा। जैसे अगर हमारे पास है चार छः का HCF निकालिए, तो चार छः का अगर HCF निकालना हो तो हम देखेंगे कि उसको डिवाइड करें, तो देखिए कौन ऐसी संख्या जो दोनों को डिवाइड करेगा और वह बड़ी से बड़ी, तो बड़ी से बड़ी दो ही ऐसी संख्या है जो दो दूनी चार, दो तिहाई छः, तो ये हमारा हो जाएगा। अगर हमें निकालना हो, जैसे दे दे पंद्रह अट्ठाईस और सत्ताईस का HCF ज्ञात करें, पंद्रह और अट्ठाईस का HCF ज्ञात करें, तो कैसे ज्ञात कीजिएगा, बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जो तीनों को काट दे, तो हमारा तीन ऐसी संख्या है जो तीनों को काटती है, तीन पाँच पंद्रह, तीन छः अठारह, तीन पाँच सत्ताईस, तो ये हो जाएगा। इसी तरीके से तीन छः अठारह का अगर हमें HCF निकालना हो तो कौन है संख्या जो तीनों को विभाजित करेगी, तो तीनों को विभाजित करने वाली संख्या जो होगी वह तीन होगी, यानी इसका HCF जो होगा से कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। कोई भी संख्या है, लेकिन अगर आपको पूछते कि पाँच और सात का HCF ज्ञात करें, तो इसमें बताइए कौन ऐसी संख्या है बड़ी से बड़ी जो दोनों को विभाजित करे, कोई ऐसी संख्या नहीं है, तो केवल एक ही ऐसी संख्या है जो दोनों को विभाजित करती है। तो इस तरीके से आप HCF भी आसानी से निकालें। LCM में छोटा से छोटा देखिए जो विभाजित करे, और एल HCF में देखेंगे बड़ा से बड़ा। अब हम लोग भिन्नों का HCF निकालना देखते हैं। भिन्नों का HCF कैसे ज्ञात करें, भिन्नों का HCF ज्ञात करना, यानी जब संख्या जो है भिन्न के रूप में हो तो कैसे ज्ञात कीजिएगा। तो सबसे पहले समझिए, अगर हमको निकालना हो भिन्नों का, भिन्नों का LCM अगर निकालना हो LCM, तो कैसे निकालेगा, अंशों का LCM निकाल दीजिए, अंशों का LCM निकाल दीजिए, और फिर हर का जो है से क्या कर दीजिएगा HCF, हर का यानी हरों का HCF निकाल दीजिएगा। ये हमारा पहला। दूसरा कंसेप्ट है, अगर हमें भिन्नों का HCF ज्ञात करना हो तो हम क्या करेंगे, अंश जितने भी होंगे उसका HCF निकाल लेंगे और जो हर होंगे उसका LCM निकाल लेंगे, तो हमारा ये निकल जाएगा। तो ये कुछ एग्जाम्पल के द्वारा देखते हैं। जैसे अगर मान लीजिए हमारा क्वेश्चन है कि सात बटे नौ, आठ बटे बारह और बारह बटे पंद्रह का आप हमें HCF ज्ञात करें, तो सिंपल सी बात है, ऊपर वाले का HCF यानी सात आठ बारह का क्या निकाल दीजिएगा HCF, और नौ बारह और पंद्रह का क्या निकाल लीजिएगा LCM। जो पूछेगा उसको ऊपर वाले का वही निकालेगा और नीचे उसका उल्टा, यानी HCF LCM दो ही चीज़ तो है। तो आप HCF निकालेगा। अभी निकालने का मैंने बताया था कि तीनों को भाग देने वाली कोई संख्या बताइए, क्या कोई ऐसी संख्या है बड़ी से बड़ी जो तीनों को भाग लग जाए? नहीं है, तो वो कौन हो जाएगा, एक हो जाएगा।
अब लघुत्तम निकालना मैंने सिखाया है, कोई ऐसी संख्या देखिए जो तीनों को कोई है संख्या जो काट रही है, तो तीनों को काट रही है तीन से, तीन तीन नौ, तीन चक बारह, तीन पचे पंद्रह, यही ना होगा। लेकिन गौर कीजिए अगर <clears throat> तीनों को विभाजित कर रही है तो वैसी संख्या जो दो दो करके बनाई, नौ और बारह, तो इसका तीन से हो जाएगा तीन तिहाई नौ, अब इसको हटाइए, अब बच गया कितना बारह तिहाई छत्तीस, और इधर कितना बच गया पंद्रह। अब कोई ऐसी संख्या बताइए जो आपका दोनों को काटे, तीन से कटेगा तो एक को काट लीजिए, तीन से कितना कटेगा बारह, और जो बचा उसको गुना कर दीजिए, यानी पंद्रह दूनी तीस और पंद्रह तीन अठारह, यानी एक सौ अस्सी। इस तरीके से आप निकाल लेंगे। एक बार फिर से इसको सीख लीजिए, नौ बारह पंद्रह का lcm निकालने का तरीका है। दो ऐसा संख्या देखिए जिसको कोई संख्या काट रही है तो तीन से ये कट रही है, तो एक किसी को काटिए, तीन तीन नौ, और जो बचा उसको गुना कर दीजिए, तो बारह तिहाई छत्तीस, और इधर कितना है पंद्रह। और फिर इस दोनों को देखिए कोई संख्या जो काट रहा है तो तीन से दोनों कट रहा है, किसी एक को काटिए, तीन पचे पंद्रह, और जो बचा उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो एक सौ अस्सी। तो इस तरीके से आप शॉर्ट में टाइम बचा सकते हैं। तो इस तरीके से आप भिन्नों का H C F L C M निकाल सकते हैं। तो अभी HCF देखिए, आइए अब हम lcm की बात करें। अगर हमें इस तरीके से क्वेश्चन है नौ बटे दस, बारह बटे पच्चीस, बारह बटे पच्चीस, और एक क्वेश्चन है आपका इक्कीस बटे चालीस, और इसका lcm निकालना तो कैसे निकालेगा? सिंपल है, अंश का lcm नौ बारह इक्कीस का क्या निकालेगा lcm, और नीचे दस पच्चीस और चालीस का क्या निकालेगा HCF। आप नियम लगाए। lcm निकालने का तरीका है कि कोई दो संख्या जिससे कट रही है एक को हटाएंगे, नौ बारह कट रही है तीन से, तीन तिहाई नौ, तो ये हो गया कितना बारह तिहाई छत्तीस। अब इस दोनों में देखिए कोई संख्या है जिससे कटे तो तीन से तीन सते इक्कीस, बच गया छत्तीस, सात गुना कीजिए, सात छक बयालीस, सत्या इक्कीस चार पच्चीस, यही ना होगा। और अब इसमें बताइए कोई ऐसी बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जो सबको काट दे, तो पाँच से सब कट रहा है तो इसका मतलब पाँच, तो ये मेरा निकल जाएगा। तो इस तरीके से आप lcm HCF जो होंगे उसको आप सॉल्व करेंगे। लेकिन कभी-कभी ऐसे भी देता है, मान लीजिए आपने सिक्स और ट्वेल्व का lcm निकाला तो कितना आएगा, छः का छः, छः दूनी बारह, तो एक को रखे यानी कितना आया बारह, और छः और बारह का हम HCF निकाले तो कितना आ गया, HCF होता है जो दोनों में भाग लग जाए, तो छः से तो दोनों में लग रहा है। अगर सुनिए दोनों संख्या को हम गुना करें, छः गुने बारह, और HCF और lcm को भी गुना करें तो गौर कीजिए ये हो जाएगा कितना, अगर इसको गुना कीजिएगा छः बारह को तो बारह छक बहत्तर, और इसको कीजिएगा तो बारह छक बहत्तर, यानी यहाँ से फॉर्मूला आ गया कि पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर होता है lcm गुने HCF। तो आप इसे किसी भी संख्या का निकाल सकते हैं हल। मान लीजिए दे दे कि दो संख्याओं का एक दो संख्या जिसमें पहली संख्या पाँच है और दूसरी संख्या दिया है आठ और कह रहा है कि उसका lcm जो है अगर कुछ भी दे दे, मान लो कि दस है तो आप hcf ज्ञात करके बताएं तो आप आसानी से बना लेंगे। जैसे कितना हो जाएगा पाँच गुने आठ और इन ऊपर है तो नीचे चलाया, यानी गुना में है तो इधर भाग में, पाँच से पाँच दूनी दस, दो से दो चक आठ, यानी hcf बराबर क्या हो जाएगा आपका चार हो जाएगा। कभी कभी बदमाशी करता दे देगा कि पहली संख्या गुने दूसरी संख्या दोनों का गुणनफल है बीस और hcf दिया गया है पंद्रह, तो आप lcm निकाल के बताएं। तो सिंपल है, फार्मूला तो है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर lcm गुने hcf। तो पहली गुने दूसरी का दिया है बीस, हमारा lcm नहीं दिया है, hcf दिया है पंद्रह, तो बीस बटे पंद्रह यानी lcm जो होगा पाँच चक बीस, पाँच ते पंद्रह, इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। तो जब भी क्वेश्चन किसी भी प्रकार का पूछे आप उसे ऐसे हल कर देंगे। Thanks for watching. Video अगर पसंद आई तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे मोटिवेट करें और अपने दोस्तों को सहयोग करें, अच्छे गाइडलाइन दें। Stay home, stay safe, thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।